हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। judicial exam watcher चैनल से मैं राजेश कुमार सोनी। हम लोग प्रॉब्लम देख रहे हैं, प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चंस देख रहे हैं। आज हमारे पास जो प्रॉब्लम है वो सेक्शन 80 IPC से है। सेक्शन 80 IPC को दिमाग में रखते हैं, लेकिन उसके पहले हम इस प्रॉब्लम को पढ़ लेते हैं, जिससे आपको ये पता चले कि आप आंसर निकालेंगे कैसे। सेक्शन 80 यहाँ पर कहाँ दिखाई देगी, आप कैसे पता करेंगे कि सेक्शन 80 में ही जाएगा ये। ए एक बंदूक लेकर जंगल में जाता है। ए एक बंदूक लेकर जंगल में जाता है। ध्यान से पॉइंट्स देखिएगा। वहां उसे एक झाड़ी के पीछे हलचल मालूम पड़ती है। वह जोर से बार बार चिल्लाकर पूछता है, यहां ध्यान दीजिएगा, वह जोर से बार बार चिल्लाकर पूछता है वहां कौन है, वहां कौन है। कोई उत्तर ना पाकर और यह मानकर कि कोई जानवर छुपा होगा। भाई जब कोई उत्तर वहां से आया नहीं है, चूंकि जानवर तो जवाब देगा ही नहीं, उसे डाउट था कि शायद झाड़ी के पीछे कोई इंसान है, तो अगर कोई इंसान है तो उसने जोर से चिल्लाकर पूछा। एक समान प्रज्ञा का व्यक्ति समझता है कि अगर कोई इंसान होगा तो जवाब जरूर देगा या भागेगा, कुछ भी करेगा, कुछ तो करेगा, लेकिन कोई उत्तर नहीं मिला। तो कोई उत्तर ना पाकर यह मानकर कि कोई जानवर छुपा होगा, तो उसने यह मान लिया कि कोई जानवर छुपा होगा, इसलिए उसने गोली चला दी। क्योंकि वो तो जंगल शिकार करने के लिए गया ही था, जंगल गया ही था बंदूक लेकर के, तो, तो वो तो गया ही था जंगल बंदूक लेकर के शिकार के लिए, समझा कोई जानवर छुपा होगा, उसने गोली चला दी। और जिस झाड़ी पे गोली चलाई, जिस झाड़ी के पीछे उसने, जिस झाड़ी में गोल, गोली चलाई, उसमें बी छुपा हुआ था। यानी कि जब वो चिल्ला चिल्ला करके पूछ रहा था कि वहां कौन है, वहां कौन है, तो बी को जवाब देना चाहिए था, लेकिन बी ने कोई जवाब नहीं दिया। उसने समझा कि जानवर छुपा है, उसने गोली चला दी। गोली चला दी तो झाड़ी के पीछे छुपे बी पर लग गई। इस बी ने उत्तर नहीं दिया था, इस बी ने उत्तर नहीं दिया था, इसको उत्तर देना चाहिए था, इसने उत्तर नहीं दिया था। बी को गोली लग गई, बी क्या हुआ, मर गया। प्रकरण समझ में आ गया होगा। एक बंदूक लेकर जंगल में जाता है, वहां उसे एक झाड़ी के पीछे हलचल मालूम पड़ती है। वह जोर जोर से, वह जोर से बार बार चिल्लाकर पूछता है वहां कौन है। कोई उत्तर ना पाकर और यह मानकर कि कोई जानवर छुपा होगा, वह गोली चलाता है। बी जो झाड़ी के पीछे छुपा था और जिसने उत्तर नहीं दिया था, मर जाता है। आपको बताना है एक ही लाइबिलिटी, एक ही यहां पर लाइबिलिटी बताना है।
चार देख लेते हैं। तो क्या ए हत्या का दोषी होगा या फिर ए विधिपूर्ण कार्य करने में दुर्घटना का बचाव ले सकता है, क्या इसको बचाव मिलेगा? या फिर ए उपेक्षा का दोषी होगा या फिर ए उतावलेपन का दोषी होगा? इन चार में से कोई एक आपका आंसर होगा, आपको बताना है क्या होगा। तो पहले हम यहां प्रकरण को देखते हुए समझ लेते हैं कि देखिए ए ने जो कार्य किया, इस प्रकरण को पढ़ने से यह पता चलता है कि उपेक्षा तो हुई नहीं और ए ने कोई जल्दीबाजी में गोली नहीं चलाई, मतलब वो उतावलापन भी यहां नहीं दिखाई देता। ये दो चीजें तो नहीं दिखाई देती, क्योंकि ए ने झाड़ी के पीछे जब हलचल देखी तो उसने जोर जोर से चिल्लाया, जोर से बार बार चिल्ला करके पूछा, यानी कि उसने सावधानी का पूरा ख्याल रखा, तो उपेक्षा नहीं है। और गोली चलाने में भी उसने कोई जल्दीबाजी नहीं की, उसने सोच समझ करके गोली चलाई कि नहीं कोई जवाब नहीं आ रहा है, हलचल हो रही है तो कोई जानवर होगा, इसलिए उसने उतावलेपन का काम नहीं किया। ये तो दो काम नहीं किए, तो ये दो आंसर तो इसके हो ही नहीं सकते। अब आपके पास बचे दो, ये या तो ए हत्या का दोषी होगा या फिर ए विधिपूर्ण कार्य करने में दुर्घटना का बचाव ले सकता है, इन दो में से एक होगा। तो अब मैं यहां कहूं तो ये हत्या का भी दोषी नहीं होगा, क्योंकि हत्या के लिए तो इंटेंशन चाहिए, मेंसरिया चाहिए, दुराशय चाहिए, है ना। तो यहां ऐसा कुछ नहीं है, उसे तो पता ही नहीं था कि वहां कोई आदमी है, उसे तो पता ही नहीं था कि अगर उसने उसको टारगेट किया होता तो उसे कुछ पता होता, यहां ऐसा कुछ भी नहीं है, तो हत्या का दोषी हो नहीं सकता। अब बचा आपके पास ए विधिपूर्ण कार्य करने में दुर्घटना का बचाव ले सकता है, बिल्कुल ले सकता है, इसका आंसर यही होगा, इसका आंसर यही होगा। यह सेक्शन 80 का मामला है। सेक्शन 80 में स्पष्ट रूप से कहा गया है, सेक्शन 80 बात करती है accident and misfortune की, यानी कि अगर कोई दुर्घटना या दुर्भाग्य से कोई कार्य होता है, लेकिन उस कार्य के तरीके बताए गए हैं कि अगर इन इन तरीकों से दुर्घटना बस या दुर्भाग्यवश कोई कार्य घटित हो जाता है जो कि अपराध है, तो वह क्षम है, वो अपराध नहीं है। तो सेक्शन 80 बात करती है एक्सीडेंट और मिसफॉर्चून की, लेकिन एक्सीडेंट और मिसफॉर्चून से कोई कार्य यदि हैपन होता है, घटित हो जाता है या हो जाता है, तो वो, लेकिन वो व्यक्ति जो काम कर रहा है उसके पास क्रिमिनल इंटेंशन नहीं होना चाहिए, यानी कि without criminal intention and knowledge, बिना आपराधिक आशय और ज्ञान के उस कार्य को किया जाना चाहिए, और वो कार्य लॉफुल मींस और मैनर से किया जाना चाहिए, और उस कार्य को proper with proper care and caution के साथ किए जाने चाहिए। यदि आप ये तीन शर्तें पूरी करते हैं तो आप धारा 80 सेक्शन 80 IPC का बचाव ले सकते हैं, क्योंकि ऐसी स्थिति में यह माना जाएगा कि यहां पर एक बी की जो डेथ हो गई है, बी जो मारा गया है वो दुर्भाग्य से और दुर्घटना बस मारा गया है, ए का उसको मारने का कोई इंटेंशन नहीं था। अब प्रकरण को अगर आप देखेंगे तो ए ने, ए के पास देखिए बी को मारने का कोई क्रिमिनल इंटेंशन नहीं है, ये देख लीजिए, क्योंकि उसने, उसे तो पता ही नहीं था कि झाड़ी के पीछे बी है, तो इंटेंशन तो सवाल ही नहीं उठता है। बात रह गया लॉफुल मींस एंड मैनर की, तो यहां पर ए जो भी काम कर रहा है वो लीगल तरीके से ही कर रहा है। अगर वो जंगल गया है, बंदूक लेकर के गया है, तो उसने क्या किया, उसने पूरी सावधानी बरती, पूरी सतर्कता बरती, चिल्ला करके पूछा, बार बार चिल्लाया, कोई उत्तर नहीं मिला, तो उसने समझा कि जानवर है, तो उसने मार दिया। तो ये तीनों कंडीशंस यहां पर फुलफिल हो रही हैं, इसलिए ए धारा 80 का बचाव ले सकता है। ए यहां पर सेक्शन 80 का विधिपूर्ण कार्य करने में दुर्घटना, ये देखिए ये सेक्शन 80 ही लिखा हुआ है, ये जो लिखा है ये सेक्शन 80 IPC ही लिखा हुआ है, ऐसे भी लिख सकते हैं उसको। तो इसका बचाव ले सकता है, लेकिन इसका बचाव उसे तभी मिलेगा जब वो ये रिक्वायरमेंट्स पूरी कर देता है। तो ये थी आज की समस्या, आज की प्रॉब्लम। कैसे लगते हैं इस तरह के वीडियो आप हमें कमेंट करके बताएं, और अगर अच्छे लगते हैं तो लाइक भी कर दें, और यदि आपका स्वभाव लोगों का भला करने का है तो आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। और अगर इसी तरह के वीडियो आपको चाहिए तो आप मेरे चैनल judicial exam watcher को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें, जिससे आपको समय-समय पर पता चलता रहे और समय से नोटिफिकेशन मिलता रहे मेरे वीडियोज का। Thank you for watching.